Hello guys, welcome back to PC Wale YouTube channel and Intel की ट्वेल्थ जनरेशन, उसकी Indian pricing क्या होने वाली है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। एसूस ने नॉक्टुआ के साथ कोलैबोरेशन करके एक नया आ, जो कार्ड है वो लॉन्च कर दिया है, लॉन्च कर दिया है, ये रूमर्स नहीं है, असल में कर दिया है लॉन्च। और वो तुम्हें मे बी शायद अक्टूबर में इसी आ, महीने के एंड में या फिर नवंबर में तुम्हें देखने को मिल सकता है मार्केट में, अगर तुम इंटरेस्टेड हो एसूस एक्स नॉक्टुआ के कोलैबोरेशन वाले उस graphics card में। एंड intel के graphics card, उनके जो है वो कुछ मस्त मस्त रापचिक फोटोज़ जो है वो लीक हुई हैं। तो उससे पहले मैं बोलना चाहूँगा कि अमेजॉन की सेल है, डिस्क्रिप्शन में अमेजॉन का लिंक है, तुम जानते हो तुम्हें क्या करना है। सेल में जो कुछ भी खरीदो, टीवी, घर के अप्लाइंसेस, कपड़े, मतलब ज़रूरी नहीं है पीसी पार्ट्स खरीदने, जिस चीज़ में सेल लगी है वो जाके खरीदो। डिस्क्रिप्शन में अमेजॉन का लिंक है, मैंने कम्युनिटी टैब में कुछ मस्त मस्त डील शेयर करी हुई है, जाके चेक करो। पहले बात करते हैं हम लोग, छोटी सी न्यूज़ है एसूस की, ठीक है, एसूस की कवर कर लेते हैं। तो एसूस ने नॉक्टुआ के साथ जो है वो थर्टी सेवेंटी graphics card जो है वो निकाला है और फोटोज़ वोटोज़ आपको दिख रही होंगी। नॉक्टुआ का देखो, मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि नॉक्टुआ एयर कूलिंग में कितना फेमस है, नॉक्टुआ के कूलर्स कितने फेमस है। मैंने नॉक्टुआ के कूलर्स का रिव्यू भी डाला हुआ है, जाके चेकआउट कर सकते हो। तो नॉक्टुआ के साथ एसूस ने कोलेबोरेशन किया है और थर्टी सेवेंटी जो graphics card है ये निकाला है, बिकॉज फैंस के लिए कुछ भी करेंगे और नो पन इंटेंडेड, तो फैंस समझ रहे हो ना, ठीक है। तो अब नॉक्टुआ का जो है वो ट्रेडिशनल बेज जो ये कलर है, ये ब्राउन एंड चॉकलेटी जो भी कॉफ़ी जो भी कलर है, ये जो है इसमें तुम्हें फैंस लगे हुए दिख रहे हैं और एक क्लासिक नॉक्टुआ लुक जो है वो तुम्हें देखने को मिलता है। कुछ लोगों को आरजीबी पसंद होती है, बट एक होता है ना कि एक नॉक्टुआ वाला लुक, ठीक है, तो वो नॉक्टुआ वाला लुक के लिए अगर तुम्हें ये चाहिए भाई, क्योंकि कुछ सोच के ही इन लोगों ने निकाला होगा, बिकॉज नॉक्टुआ के फैंस जो हैं वो भरे पड़े हैं, ठीक है, नॉक्टुआ के फैंस भरे पड़े हैं, समझ रहे हो जोक। <laughs> नॉक्टुआ के फैंस मतलब पंखे वाले फ़ैन नहीं, लोग जो फ़ैन होते हैं वो वाले। तो नॉक्टुआ के कई लोग फ़ैन हैं, तो वो और एसूस के भी फ़ैन हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो इसमें तो मिड अक्टूबर में जो है वो ये कार्ड जो है वो मार्केट में आ जाएगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो एक थर्टी सेवेंटी में एक मिड रेंज कार्ड में, आप ये वाला एक कार्ड ले सकते हो। और ये एक यूनिक मे बी कुछ कोई चीज़ हो, कोई लिमिटेड रन हो, कुछ हो, तो आप एक एक एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट का जो है वो एक ओनर बनना चाहते हो तो बन सकते हो। तो मैं ये अगले महीने जो है वो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। नाउ बढ़ते हैं अपनी मेन न्यूज़ की तरफ, intel की जो है pricing. तो देखो यहाँ पे देखो intel की पहली बात तो CPU की कुछ मस्त मस्त फोटोज़ लीक हुए हैं, तो पहले तुम इन फोटोज़ को मस्त से निहार लो कि अगर तुम ट्वेल्थ जनरेशन का वेट कर रहे हो तो वो CPU कैसे दिखने वाले हैं। तो ये कुछ CPUs ऐसे दिखने वाले हैं जो कि तुम्हें दिख ही रहे हैं आप स्क्रीन पर। तो ये जो है ये है। और पहले बात करते हैं, मैं तुम्हें दो CPUs की pricing बताने वाला हूं, एक आई नाइन की एंड एक आई फाइव की। I five twelve four hundred non F, F वाला और सस्ता होगा, मैं भी सिर्फ ट्वेल्व फोर हंड्रेड की बात कर रहा हूँ, और तुम्हें जो तुम्हारा मेन फ्लैगशिप ट्वेल्व नाइन हंड्रेड के होगा उसकी। तो यहाँ पे बात की जा रही है कि जो ट्वेल्व नाइन हंड्रेड के होगा, जो कि सोलह कोर का प्रोसेसर होगा, सोलह कोर चौबीस थ्रेड का प्रोसेसर, इसकी जो price बताई जा रही है वो बताई जा रही है यहाँ पे five hundred and ninety nine U S dollars. And जो इसका नॉन के वेरिएंट होगा वो पाँच सौ नौ यूएस डॉलर के आसपास होगा। तो जो हमारा सबसे फ्लैगशिप होने वाला है के variant five hundred and ninety nine US dollar यानी कि छः सौ डॉलर, इसको अगर तुम इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करते हो और उसमें जीएसटी वीएसटी ऐड करते हो तो ये आपको अराउंड fifty two fifty three thousand के आसपास का देखने को मिलेगा। पर ध्यान रखो फिफ्टी थ्री फिफ्टी तुम्हें सुनने में बहुत ज़्यादा लग रहा होगा, बट ये एक 16 कोर का प्रोसेसर है, तुम्हें ये चीज़ ध्यान रखनी है। और ये सिंगल कोर परफॉर्मेंस में AMD को बीट करता है, at least according to leaks ये बीट करता है, और ये DDR5 RAM को सपोर्ट करता है। तो इन सब फीचर्स, और ये PCI Gen 5 को भी सपोर्ट करता है as far as I know, ठीक है। आ, तो इन सब फीचर्स को ध्यान में रखते हुए अगर हम इस चीज़ का लुब्ध लुबाब निकालें पूरा, तो five hundred and ninety nine U S dollar यानी कि पचास पचपन हज़ार G S T V S T add करने के बाद मैं आपको ये price बता रहा हूँ, ठीक है, ये आपको मिलता है। वहीं पे अगर तुम AMD का 16 कोर का फिफ्टी नाइन फिफ्टी एक्स जाओगे तो तुम्हें, तुम्हें साठ सत्तर हज़ार से ऊपर का देखने को मिलेगा। 60 भी मैं ज़्यादा ही बोल रहा हूँ, सत्तर हज़ार से ऊपर का देखने को मिलेगा तुम्हें, सत्तर हज़ार से। तो यहाँ पे बीस हज़ार का डिफरेंस तुम्हें ऑलमोस्ट देखने को मिल रहा है एक पावरफुल CPU में, मतलब तुम्हें बीस हज़ार रुपये सस्ता मिल रहा है एक ऐसा CPU जो कि सिंगल कोर परफॉर्मेंस में at least on paper AMD से बेटर है। अब रियल वर्ल्ड में जब आ जाएगा तब देखेंगे कि कितना फास्ट है, बट एटलीस्ट अभी के लिए तो फास्ट है, ठीक है। उसके बाद जो कि बजट लोगों को चाहिए ही चाहिए, आई फाइव ट्वेल्व फोर हंड्रेड। आप देखो कुछ लोगों को ट्वेल्व फोर हंड्रेड एफ चाहिए होगा, बट मैं यहाँ पे ट्वेल्व फोर हंड्रेड का बोल रहा हूँ। ट्वेल्व फोर हंड्रेड की जो price है वो है यहाँ पे दो सौ तीन यू एस डॉलर, यानी कि दो सौ यू एस डॉलर मान लो, तीन डॉलर में क्या उखाड़ लोगे। तो इसमें अगर तुम G S T V S T add करके और इसकी pricing को इंडियन करेंसीज में तुम निकालते हो तो ये तुम्हें अराउंड तुम्हें देखने को मिलेगा एटीन थाउजेंड के आसपास का। तुम्हें ध्यान रखना है ये एक छः कोर का प्रोसेसर है, बारह थ्रेड्स का, एंड ये राइजन फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एक्स से फास्टर है in terms of single core performance. तो अगर ये CPU तुम्हें अठारह हज़ार का, देखो अठारह हज़ार तो देखो इसकी price बन रही है, पर मान के चलते हैं कि दो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा भी मिल रहा है, मान, मान लो बीस हज़ार रुपये का मिल रहा है। पर तुम्हें ध्यान रखना है कि अगर ये CPU अठारह की जगह चलो बीस का भी आता है, दो हज़ार रुपये ऊपर भी आता है, चलो इक्कीस का भी आता है, ठीक है। मैंने सेलर्स के लिए हज़ार रुपये दे दिए, मैंने कहा सेलर्स ऐश करो, ठीक है, तुम्हें लूटना है लूट लो, हज़ार रुपये और लूट लो, इक्कीस हज़ार का भी आता है अगर ये, ठीक है। तुम जानते हो कि फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एक्स चौबीस पच्चीस हज़ार का बिकता है, ठीक है। अमेजोन पे कुछ दिन से एक कोई बेच रहा है बीस इक्कीस हज़ार का, बट वो एक न्यू सेलर है, वो स्कैम है नहीं है कोई नहीं जानता, बट जनरली ये फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एक्स जो है वो कितने का बिकता है, चौबीस से पच्चीस हज़ार का। वहीं पे, वहीं पे ट्वेल्व फोर हंड्रेड की लॉन्च price तो एटलीस्ट अट्ठारह उन्नीस हज़ार रुपये होनी चाहिए, बट चलो मैं मान के चलता हूँ कि बीस इक्कीस, ठीक है, इतनी भी होती है। सेलर थोड़ा अपना इंसेंटिव ऐड कर लेते हैं, थोड़ा स्कैल्पिंग होती है, ये सब होता है, ठीक है। फिर भी ये तुम्हें अच्छी वैल्यू प्रोवाइड कर रहा है compare to A M D in theory. Again अब लॉन्च में क्या होगा, intel क्या pricing रियल में रखता है, क्या अवेलेबिलिटी होती है, इंडिया में आके pricing क्या हो जाती है, वो तो भाई हम लोग नहीं जानते। और एटलीस्ट मैं तो होप कर रहा हूँ कि जो मैंने pricing लगाई है वही पे लॉन्च हो तो हम गेमर्स का भला होगा। और इसका जो एफ वेरिएंट है वो तो और सस्ता होगा फिर इस हिसाब से, है ना। अब तो अगर आप एक ट्वेल्थ जनरेशन का वेट कर रहे थे तब से, तो भाई देखो तुम्हें कुछ होपफुल चीज़ें देखने को मिल रही हैं, कुछ आ, तुम्हें होप देखने को मिल रही है यहाँ पे, है ना। तो उम्मीद पे तो दुनिया कायम है, एक महीने में देखो तुम्हें अनाउंस हो जाएंगे, तो अब एक महीना ही वेट करना है। एक महीना भी क्या वेट करना है, अक्टूबर तो चालू हो चुका है, इसी मंथ जो है वो तुम्हें सब कुछ देखने को मिल जाएगा, है ना। एक मंथ भी मैं ऐसे ही बोल रहा हूँ। बाकी intel के graphics card जिनकी शक्लें तुम्हें स्क्रीन पर दिख रही होंगी, यह है intel का रेफरेंस डिजाइन। जैसे कि तुम्हें एनवीडिया का मिलता है ना फाउंडर एडिशन, और AMD का भी अपना होता है जो तुम्हारा फाउंडर एडिशन या रेफरेंस कार्ड जो होता है। बाकी तुम्हारा सेफायर, एसूस, गीगाबाइट, ये लोग तो अपने कूलर अलग से बनाते हैं, लेकिन जो एनवीडिया और AMD की तरफ से खुद का जो डिज़ाइन होता है उनका जो वो लॉन्च डे पे दिखाते हैं, जैसे एनवीडिया अपना फाउंडर एडिशन दिखाता है, तो वैसे intel का काइंड ऑफ तुम कह सकते हो ये intel का फाउंडर एडिशन होने वाला है या फिर intel का रेफरेंस डिज़ाइन ये होने वाला है। तो ये कार्ड जो हम कुछ इस तरीके से दिखेंगे। अब देखो दिखने में ठीक है, intel जैसा ही लग रहा है कि देख के पता चल रहा है ये intel का ही प्रोडक्ट हो सकता है भाई, <laughs> इस टाइप का दिखने का देख के पता चल रहा है, वो सिल्वरिश टाइप का जो भी लुक है, ठीक है, ब्लू लाइट्स वगैरह देख के intel लग रहा है। um, लगता नहीं कि इसकी हीट डेसिपेशन इतनी अच्छी होगी by the looks of it. बाकी अगेन ये एक मिड रेंज कार्ड होगा तो पता नहीं है ना, TSMC के सिक्स नैनोमीटर पे बनाने की बात चल रही है कि इसको TSMC के सिक्स नैनोमीटर पे ये बेस्ड होगा। लॉन्च इसका जो है वो कब होगा, देखो इसके स्पेक्स वगैरह तो हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं। बाकी अगेन ये मिड रेंज कार्ड में ये होगा, मिड रेंज कार्ड ये thirty seventy, thirty seventy Ti से कम्पीट करेगा, ये कुछ इतना थर्टी एट्टी, थर्टी नाइन्टी इतने हाई एंड पे नहीं कम्पीट करेगा। एंड ये तुम्हारा अगले साल फर्स्ट क्वार्टर में जो है वो रिलीज होगा। तो देखते हैं intel जब मार्केट में आता है तो क्या करता है। अगेन intel एक बड़ी कंपनी है, AMD से बड़ी है, उनके पास सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स बहुत सारे हैं, उनके पास बहुत सारे रिसोर्सेज हैं। तो देखते हैं intel क्या करता है। हमें एक कॉम्पिटिटर, एक वर्दी कॉम्पिटिटर चाहिए GPU मार्केट में, स्पेशली एक मिड रेंज GPU मार्केट में। और intel के ये graphics card mid range gamer को ही टारगेट करेंगे, क्योंकि ये हाई एंड गेमर ज़्यादा नहीं है, मिड रेंज गेमर ज़्यादा है ना, जो बजट गेमर ज़्यादा है। तो हमको वही चाहिए, मिड रेंज मार्केट में हमको ज़्यादा कॉम्पिटिशन चाहिए ताकि हमको सस्ते और पावरफुल graphics card देखने को मिले। एक और कॉम्पिटिटर आएगा, healthy competition, better competition, better products, more choices, more supply, सस्ते प्राइसेस, समझ रहे हो ना। तो इसी बात पे जाओ नीचे डिस्क्रिप्शन में amazon से कुछ शॉपिंग करो, सब्सक्राइब करो चैनल को, वीडियो को शेयर करो। धन्यवाद, बाय, टेक केयर गाइस।